Hello friends, good morning. Today topic is company accounts issue of debentures. इसमें अपन देख रहे हैं how to write off loss on issue of debentures. Debenture जो इश्यू करते हैं उसमें जो लॉस होता है उसको कैसे राइट ऑफ करते हैं। Loss on issue of debenture, इसमें चार आइटम शामिल होते हैं। पहला होता है discount on issue of debenture, दूसरा होता है आपके पास में premium on redemption of debenture, तीसरा होता है डिबेंचर इश्यू एक्सपेंसेस, चौथा होता है underwriting commission on debenture issue. ये चारों मिलकर के कंबाइंड इनको कहते हैं loss on issue of debenture. कभी-कभी चारों बातें नहीं होकर के सिर्फ discount on issue of debenture होता है, यह भी एक तरह से loss on issue of debenture का ही पार्ट है। इसका ट्रीटमेंट भी loss on issue of debenture को जिस तरह से राइट ऑफ करते हैं उसी तरह से discount on issue of debenture को राइट ऑफ करते हैं। यहाँ पे सिर्फ एक ही आइटम होगा, इसलिए loss on issue of debenture की बजाय अपन काम लेंगे इसका नाम discount on issue of debentures. इसको राइट ऑफ करने के लिए क्या सिस्टम है कि जिस साल ये लॉस होता है, जिस साल ये एक्सपेंसेज होते हैं, उसी साल आपको कंपलसरीली राइट ऑफ करना जरूरी है। इसको कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते हैं। राइट ऑफ किससे करेंगे? सबसे पहले इसको राइट ऑफ करेंगे सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व से। उस, वो भी अगर कम पड़ जाता है तो सेकंड नंबर पे आएगा जनरल रिजर्व, उससे राइट ऑफ करेंगे। उसके बाद भी अगर loss on issue of debenture का बैलेंस बच जाता है तो जितना भी बैलेंस बचता है वो statement of P and L में ट्रांसफ़र कर देंगे। पी एंड एल का चाहे डेबिट बैलेंस है, चाहे क्रेडिट बैलेंस है, चाहे प्रॉफिट है, चाहे लॉस है या इनसफिशिएंट प्रॉफिट है, कोई भी सिचुएशन हो, balance of loss on issue of debenture का फाइनल जो बचा हुआ बैलेंस रहेगा वो statement of P and L में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसको कोई कैरी फॉरवर्ड नहीं करते हैं। हाँ, statement of P and L में अगर लॉस हो जाता है, इसकी वजह से लॉस हो जाता है या पहले प्रॉफिट था इसकी वजह से लॉस में आ जाता है, तो ये लॉस कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है पी एंड एल का लॉस, लेकिन loss on issue of debenture को आप कैरी फॉरवर्ड नहीं करेंगे, उसको इसी साल राइट ऑफ करना जरूरी है। इसमें अपन कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर थर्टी करा है, चालीस हज़ार डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं, seven percent debenture of hundred each at a discount, six percent discount पे इश्यू कर रहे हैं और रिडम्पशन है दो परसेंट प्रीमियम पर। चालीस रुपये एप्लीकेशन पे है और बैलेंस ऑन अलॉटमेंट। ये नहीं कह रहा है कि डिस्काउंट कहाँ एडजस्ट करना है, जब क्वेश्चन नहीं कहता है तो डिस्काउंट अपन अलॉटमेंट के साथ में एडजस्ट करते हैं। तो एप्लीकेशन मनी आएगी चालीस रुपये पर डिबेंचर के हिसाब से चालीस हज़ार डिबेंचर पे, तो एप्लीकेशन मनी आएगी bank account D R to seven percent debenture application.
चालीस हज़ार शेयर चालीस रुपये के हिसाब से सोलह लाख रुपये और इसको अपन डिबेंचर में ट्रांसफर कर देंगे। Seven percent debenture application account D R to debenture. फिर आएगी next entry date of allotment. ये तो डेट ऑफ इशू हो जाएगी, date of allotment. Date of allotment में अपने पास में सौ रुपये का डिबेंचर है, छः परसेंट डिस्काउंट पे इशू कर रहे हैं तो फिफ्टी फोर रुपीज़ पे दे रहे हैं अपन। छः परसेंट डिस्काउंट पे इशू करेंगे, fifty four rupees, six percent discount and redeemable premium. Premium का एडजस्टमेंट अपन बाद में करते हैं, पहले डिस्काउंट का एडजस्टमेंट करते हैं, ओरिजिनल एंट्री बनाने की कोशिश करते हैं। तो seven percent debenture allotment fifty four into forty thousand, fifty four into forty thousand, discount on issue of debenture six into forty thousand, to seven percent debenture चौबीस लाख रुपए। ये एक बेसिक एंट्री बन गई जिसमें डिबेंचर अलॉटमेंट डेबिट किया आपने, loss on issue of debenture, discount on issue of debenture debit किया और टू डिबेंचर किया, बेसिक एंट्री बन गई जो अपन नॉर्मली करते हैं। अब इसमें एड ऑन करेंगे लॉस या प्रीमियम ऑन रिडम्पशन। रिडम्पशन पे जो प्रीमियम दे रहे हैं उसको एड ऑन करेंगे अपन। दो परसेंट प्रीमियम है, मतलब दो रुपये पर डिबेंचर, चालीस हज़ार डिबेंचर है, अस्सी हज़ार रुपये हो जाएंगे। तो loss on issue of debenture debit करेंगे eighty thousand to premium on redemption eighty thousand. Debit और क्रेडिट दोनों में अस्सी हज़ार रुपये डेबिट किए, अस्सी हज़ार रुपये क्रेडिट किए। अब यहाँ पे चूंकि डिस्काउंट भी है और loss on issue of debenture भी है, दोनों है, तो इनको क्लब कर देंगे। इनको क्लब करके नाम हो जाएगा loss on issue of debenture. Discount का नाम हटा देंगे और ये रहेगा loss on issue of debenture. Amount बन जाएगा इनका तीन लाख बीस हज़ार, ये अमाउंट बन जाएगा इनका तीन लाख बीस हज़ार। अब क्योंकि डिस्काउंट जो है वो भी at the time of issue he loss होता है और प्रीमियम रिडम्पशन है, नॉन लॉस है, वो भी at the time of issue he declare होता है, इसलिए उसी टाइम का लॉस माना जाता है। तो दोनों ही लॉस जो है, loss issue, loss at the time of issue of debenture, इसलिए लिख देते हैं इसको दोनों को मिला के loss on issue of debenture. अब इसको राइट ऑफ करना पड़ेगा, सॉरी पैसे आ जाएंगे, अलॉटमेंट मनी रिसीव होगी इक्कीस लाख साठ हज़ार, बैंक अकाउंट दिया तो सेवन परसेंट डिबेंचर अलॉटमेंट इक्कीस लाख साठ हज़ार। इसको राइट ऑफ करेंगे। राइट ऑफ करने के लिए कह रहा है कि एस पी आर का बैलेंस है एक लाख बीस हज़ार, अपने को राइट ऑफ कितने करने, तीन लाख बीस हज़ार, तो एक लाख बीस हज़ार तो एस पी आर से एडजस्ट कर लेंगे। फिर जनरल रिजर्व बता रहा है एक लाख पचास हज़ार, तो एक लाख पचास हज़ार जनरल रिजर्व से कर लेंगे। उसके बाद भी loss on issue of debenture का बैलेंस बच जाता है पचास हज़ार, तो बचा हुआ जो बैलेंस रहेगा वो सारा statement of P and L में ट्रांसफर कर देंगे। Statement of P and L account D R पचास हज़ार to loss on issue of debenture तीन लाख बीस हज़ार। इस तरह से राइट ऑफ की एंट्री हो जाएगी। एस पी आर डेबिट करेंगे अपन एक लाख बीस हज़ार से, जनरल रिजर्व डेबिट करेंगे एक लाख पचास हज़ार से और बचा हुआ पी एंड एल में ट्रांसफर कर देंगे। इस तरह से इसको राइट ऑफ कर सकते हैं अपन। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। थर्टी वन पे ये कह रहा है आपके पास में बीस हज़ार डिबेंचर है, nine percent debenture, hundred each at four percent discount and redeemable at a premium five rupees per share. बीस हज़ार डिबेंचर है, सौ रुपये वाले चार परसेंट डिस्काउंट पे इश्यू कर रहे हैं। सौ रुपये वाले मतलब नाइन्टी सिक्स रुपीज़ आएंगे आपके पास में, जो एप्लीकेशन मनी आएगी वो नाइन्टी सिक्स आएगी। और रीपेमेंट करेंगे पाँच रुपये एक्स्ट्रा, एक सौ पाँच रुपये देंगे रीपेमेंट।
All the debentures were subscribed and during the year ended 31st March 20, the company incurred a loss 70,000 and balance, uh, in GR 1,50,000। यहाँ पे सारे पैसे एप्लीकेशन पे आ जाएंगे। क्या कह रहा है ये, सारे पैसे एप्लीकेशन पे आ जाएंगे। तो कितने पैसे आएंगे अपने पास में, 4% डिस्काउंट काट करके 96 रुपीज़ पर डिबेंचर, 20,000 डिबेंचर पे 96 के हिसाब से आएंगे 19,20,000। Bank account D R to 9% debenture application and allotment, यहाँ पे सारे पैसे एक साथ आ रहे हैं इसलिए लिखेंगे debenture application and allotment 19,20,000। अब इसकी दूसरी सेकंड एंट्री करेंगे, जो बेस एंट्री होती है वो ये होगी 9% debenture application and allotment account D R 19,20,000 रुपये। Discount on issue of debenture कितना दे रहे हैं अपन, 80,000 रुपये। 20,000 डिबेंचर पे 4 रुपये पर शेयर दे रहे हैं, पर डिबेंचर दे रहे हैं, 4 रुपये पर डिबेंचर दे रहे हैं, तो 80,000 रुपये आपका डिस्काउंट हो जाएगा। और टू 9% डिबेंचर 20 लाख रुपए, ये बेसिक एंट्री हो जाएगी। अब ये कह रहा है कि जब रिडम्पशन कर रहे हैं, वो अपन रिडम्पशन कर रहे हैं 5 रुपये पर डिबेंचर प्रीमियम पर रिडम्पशन कर रहे हैं, 5 रुपीज़ प्रीमियम ऑन रिडम्पशन। 20,000 डिबेंचर है, 5 रुपये के हिसाब से 1 लाख रुपए आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। ये भी नॉन लॉस है इसलिए इसको इसी में एडजस्ट करेंगे। डेबिट में लिखेंगे loss on issue of debenture 1 lakh रुपए और क्रेडिट में लिखेंगे प्रीमियम ऑन रिडम्पशन 1 लाख रुपए। ये दोनों अपन ऐड ऑन करेंगे अपन ताकि गलती नहीं हो। अब यहाँ डेबिट में डिस्काउंट भी है और लॉस भी है, तो क्या करेंगे, ये दोनों को मिला के एक कर देंगे, discount on issue of debentures को हटा देंगे और loss on issue of debenture में दोनों को क्लब करके 1,80,000 मेंशन कर देंगे। यहाँ पे दोनों को मिला करके 1,80,000 हो जाएंगे। तो loss on issue of debenture debit करेंगे 1,80,000 रुपये से। अब इसको राइट ऑफ करेंगे। ये कह रहा है कि पी एंड एल में डेबिट बैलेंस है 70,000 रुपये का, उससे अपने को कोई मतलब नहीं पी एंड एल के बैलेंस से। जनरल रिजर्व का बैलेंस है 1,50,000 रुपये, तो जनरल रिजर्व से पहले 1,50,000 सेट ऑफ कर देंगे। जनरल रिजर्व डेबिट 1,50,000, अपने को 1,80,000 सेट ऑफ करने, बाकी बच गए 30,000, ये पी एंड एल में ट्रांसफर कर देंगे। Statement of P and L D R 30,000 रुपये to loss on issue of debenture 1,80,000 रुपये। इस तरह से इसको राइट ऑफ कर देंगे। नेक्स्ट आता है question number 32। Next question number 32 ये कह रहा है कि first April 19 the Star Limited issue 8,000 8% debenture of 100 each at a premium, 5% premium पे इशू कर रहे हैं और 4% प्रीमियम पर रिडम्पशन है, रिडीमेबल एट, तो इशू भी प्रीमियम पे है और रिडम्पशन भी प्रीमियम पे है, यहाँ पे ध्यान रखने की बात है ये। फिर आगे according to the terms of the issue 100 rupees was payable on application balance on allotment, application पे 100 रुपये आएंगे और बाकी अलॉटमेंट पे आएंगे। इसने ये नहीं कहा प्रीमियम कहाँ एडजस्ट करना है, इम्प्लाइडली अपन प्रीमियम का पैसा अलॉटमेंट के साथ में आएगा। तो यहाँ पे अपन करेंगे 8,000 डिबेंचर है, 100 रुपये आएंगे अपने पास में, 8 लाख रुपए। एप्लीकेशन में नहीं आएगी, 8 लाख रुपए। बैंक अकाउंट दिया तो 8% डिबेंचर एप्लीकेशन 8 लाख रुपए आएंगे और इसको डिबेंचर में ट्रांसफर कर देंगे from the date of issue. अब अपन करेंगे अलॉटमेंट की एंट्री। अलॉटमेंट में कितने पैसे आएंगे, 250 रुपये, 250 में से 100 रुपये तो आ चुके हैं अपने पास में, बाकी 150 रुपये तो डिबेंचर के पैसे आएंगे और 5% प्रीमियम, 5% प्रीमियम ट्वेल्व एंड हाफ, 12.5, तो अपने पास में आएंगे 162.5। तो अपने पास में 8,000 डिबेंचर के ऊपर Debenture allotment debit eight thousand into one sixty two point five, एक सौ पचास रुपये तो आपके डिबेंचर के और साढ़े बारह रुपये प्रीमियम के, वो आएंगे आपके पास में यहाँ पे। और एंट्री इधर करेंगे टू डिबेंचर बारह लाख रुपए, आठ सौ, eight hundred into one fifty, और एस पी आर में चाहेंगे, eight thousand into twelve point five, ये आपके पास में बेसिक एंट्री बन जाएगी। क्या debenture allotment account D R तेरह लाख रुपए, टू डिबें एट परसेंट डिबेंचर बारह लाख रुपए, टू एस पी आर एक लाख रुपए, ये बेसिक एंट्री बन जाएगी। और फिर इसमें रिडम्पशन पे क्या करा, चार रुपये प्रीमियम आएगी, रिडीमेबल एट फोर परसेंट प्रीमियम, फोर परसेंट प्रीमियम है, दो सौ पचास का फोर परसेंट होता है दस रुपये, तो रिडम्पशन दस रुपये प्रीमियम पे करेंगे अपन, तो दस रुपये एक्स्ट्रा पेमेंट करेंगे। आठ हज़ार डिबेंचर में दस रुपये के हिसाब से एट्टी थाउजेंड होते हैं, उसको डेबिट में करेंगे, loss on issue of debenture eighty thousand to premium redemption eighty thousand. हमेशा यह ध्यान रखना चाहिए कि प्रीमियम और रिडम्पशन को आप अलग से एड ऑन की तरह करें उसको, तो आपके क्वेश्चन में जो एंट्री बनेगी वो बिल्कुल सही बनेगी, गलती होने के चांसेज ही नहीं रहेंगे। यदि आपने शुरू में ही इसको एड ऑन करने की गलत एड ऑन किया आपने और कंफ्यूज हो गए तो फिर आपसे सही नहीं होगा, इसलिए बेटर है पहले अपन एड ऑन करें फिर बाद में उसका करेक्शन कर दें, अगर डिस्काउंट भी है तो दोनों को क्लब कर दें, अदरवाइज एंट्री सही हो जाएगी आपकी। यस, तो यहाँ पे एड ऑन किया अपन ने, डेबिट में क्या loss on issue of debenture eighty thousand और क्रेडिट में क्या टू प्रीमियम रिडम्पशन एट्टी थाउजेंड। इस तरह से अपनी ये अलॉटमेंट ड्यू की एंट्री हो गई। अलॉटमेंट के पैसे आएंगे वही तेरह लाख रुपए आएंगे, bank account D R to eight percent debenture allotment तेरह लाख रुपए। अब अपने को सेट ऑफ करना है loss on issue of debenture को राइट ऑफ करना है। क्वेश्चन ने ये नहीं कहा कि किससे राइट ऑफ करना है, अपन देखेंगे क्वेश्चन में अपने पास में एस पी आर अवेलेबल है, एस पी आर कितना है, एक लाख रुपए अवेलेबल है, और अपने को लॉस कितना राइट ऑफ करना है, एट्टी थाउजेंड, इसलिए आसानी से अपन राइट ऑफ कर सकते हैं, इसलिए अपन आसानी से इसको राइट ऑफ कर सकते हैं एट्टी थाउजेंड का आउट ऑफ वन लाख। तो एस पी आर बाकी का बीस हज़ार बच जाएगा जो कि balance sheet में कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास में आएगा S P R account D R to loss on issue of debenture eighty thousand. इस तरह से अपन यहाँ पे एग्जिस्टिंग एस पी आर जो अपने पास में अभी अभी डिबेंचर इश्यू करने पर एस पी आर आया उसी से loss on issue of debenture को अपन ने राइट ऑफ कर दिया। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। यस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी कहता है कि आपने एसेट्स और लाइबिलिटीज परचेज किए हैं, एसेट्स और लाइबिलिटीज परचेज किए और उसके बदले में आप डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं। यहाँ जो डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं वो फ्रैक्शन में इश्यू हो रहे हैं, यहाँ जो डिबेंचर इश्यू कर रहे हैं वो फ्रैक्शन में इश्यू हो रहे हैं, उसका किस तरह से एडजस्टमेंट करेंगे ये देखने की बात है इसमें। तो ये कह रहा है इन्होंने सन्ड्री एसेट्स परचेज की छः लाख रुपए की, लाइबिलिटीज परचेज की एक लाख पचास हज़ार रुपए की from Golden Limited at purchase consideration four lakh eighty thousand.
आपने छः लाख रुपए की एसेट्स परचेज की है, एक लाख पचास हज़ार रुपये की लाइबिलिटी परचेज की है और परचेज कंसिडरेशन मतलब सौदा हुआ आपका चार लाख अस्सी हज़ार रुपये में। अब हम देखते हैं कि डेफिशिएंसी किधर रहती है। तो डेबिट साइड में पैसे कम पड़ते हैं, डेबिट साइड में अगर पैसे कम पड़ते हैं तो वो गुडविल होता है। तो एंट्री बन गई अपने पास सन्ड्री एसेट्स अकाउंट डीआर छः लाख रुपए, गुडविल डीआर तीस हज़ार रुपये, टू सन्ड्री लाइबिलिटी एक लाख पचास हज़ार रुपये, टू गोल्डन लिमिटेड एक चार लाख अस्सी हज़ार रुपये। ये परचेज कंसिडरेशन हो गया। अब इसको डिबेंचर देने हैं अपने को, सौ रुपये वाले डिबेंचर देने हैं, दस रुपये प्रीमियम पे देना है। इसको जो डिबेंचर देना है वो दस रुपये प्रीमियम पे देना है, मतलब सौ रुपये के बजाय एक सौ दस रुपये में डिबेंचर दे रहे हैं। तो यहाँ सबसे पहले अपन नंबर ऑफ डिबेंचर कैलकुलेट करेंगे। नंबर ऑफ डिबेंचर कैसे निकालेंगे? Four lakh eighty thousand divided by hundred ten, तो ये आएंगे नंबर ऑफ debenture four three six three point six three. कितने डिबेंचर आएंगे? Four three six three point six three. तो अपन point six three debenture issue नहीं कर सकते हैं। डिबेंचर कभी भी फ्रैक्शन में इशू नहीं हो सकता। डिबेंचर या तो पूरा इशू होगा या नहीं होगा। होल सम में इशू होता है डिबेंचर, फ्रैक्शन में इशू नहीं होगा। तो अपन क्या करेंगे, इसको फोर थ्री सिक्स थ्री तो डिबेंचर इशू कर देंगे और पॉइंट सिक्स थ्री के इक्विवेलेंट कैश का पेमेंट कर देंगे। कितने डिबेंचर इशू करेंगे? फोर थ्री सिक्स थ्री और पॉइंट सिक्स थ्री के इक्विवेलेंट जो अमाउंट होगा वो कैश में पेमेंट कर देंगे। एंट्री करें golden limited debit, purchase consideration जो था पूरा चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, debenture debit to debenture, debenture कितने हो गए? Four three six three double zero, four three six three double zero. अब एस पी आर दस रुपये प्रीमियम पे दे रहे हैं तो four six four three six three one zero, four three six three zero. और अब जो पॉइंट सिक्स थ्री उसके बराबर इसको पैसे देंगे। पैसे कैसे देंगे? Point six three into hundred ten, issue price से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पॉइंट सिक्स थ्री को इशू प्राइस से मल्टीप्लाई करेंगे, फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। ये ध्यान रखने की बात है। गलती से क्या होता है, यहाँ पे फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई हो जाता है तो क्वेश्चन गलत हो जाता है, एंट्री का डेबिट और क्रेडिट नहीं मिलेगा। इसलिए यहाँ पे आएगा point six three into hundred ten, amount आएगा सेवेंटी, तो टू बैंक सेवेंटी रुपीज़। अब अपन देखेंगे डेबिट क्रेडिट बराबर मिल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फोर्टी वन, क्वेश्चन नंबर करते हैं फोर्टी वन। यहाँ भी एसेट्स और लाइबिलिटी परचेज करते हैं। यहाँ पे एसेट्स परचेज किए पाँच लाख रुपए की, उसके साथ में लाइबिलिटी लिए एक लाख रुपए की और परचेज कंसिडरेशन है तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये। एंट्री है आपके पास, एसेट्स परचेज की पाँच लाख रुपए की, लाइबिलिटी परचेज की एक लाख रुपए की और वेंडर्स को पेमेंट दिया तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये का परचेज कंसिडरेशन। अब देखेंगे यहाँ पे जो डेफिशिएंसी रहती है वो क्रेडिट साइड में रहती है। क्रेडिट साइड में पहला ऑप्शन आता है वेंडर। अगर वेंडर का अमाउंट नहीं दिया हुआ है तो बैलेंसिंग फिगर वेंडर बन जाता है। वेंडर का फिगर दिया हुआ है तो सेकंड ऑप्शन आता है कैपिटल रिजर्व। वेंडर के बाद में भी अगर डेफिशिएंसी रहती है क्रेडिट साइड में तो आता है कैपिटल रिजर्व बीस हज़ार रुपये यहाँ पे। अब वेंडर को पेमेंट करेंगे, यहाँ पे वेंडर को पेमेंट डिस्काउंट पे कर रहे हैं अपन। सौ रुपये का डिबेंचर है, टेन परसेंट डिस्काउंट पे पेमेंट कर रहे हैं, मतलब नाइन्टी रुपीज़ में दे रहे हैं अपन उसको। अपन उसको पेमेंट कर रहे हैं नाइन्टी रुपीज़ में।
तो यहाँ पे आ गया वेंडर डेबिट पूरा तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये। अब कितने डिबेंचर देंगे? Three lakh eighty thousand divided by ninety, तो नंबर ऑफ डिबेंचर आ जाएंगे four triple two point two two, चार हज़ार दो सौ बाईस पॉइंट बाईस। तो अपन चार हज़ार दो सौ बाईस, फोर ट्रिपल टू डिबेंचर तो उसको इशू कर देंगे और पॉइंट डबल टू के इक्विवेलेंट कैश का पेमेंट करेंगे, क्योंकि डिबेंचर फ्रैक्शन में इशू नहीं करते हैं, इसलिए फ्रैक्शन वाले पार्ट को कैश में कन्वर्ट कर देंगे अपन। तो पॉइंट टू का कैश में कन्वर्ट कर देंगे। तो वेंडर डेबिट तीन लाख अस्सी हज़ार पूरा पेमेंट करना, डिबेंचर कितने दे रहे हैं? फोर ट्रिपल टू, तो यहाँ to debenture four triple two double zero, सौ रुपये का डिबेंचर है इसलिए हो गया amount four triple two double zero. Discount दस रुपये पर डिबेंचर है तो फोर ट्रिपल टू जीरो, तो discount on issue debenture four triple two zero, बयालीस हज़ार दो सौ बीस डिस्काउंट हो गया। अब अपने को जो फ्रैक्शन था पॉइंट टू टू उसका अपने को पेमेंट करना है। पेमेंट इशू प्राइस के रेफरेंस में करेंगे, फेस वैल्यू के नहीं। यहाँ पे इशू प्राइस है नाइन्टी रुपीज़, तो point two two into ninety हो गए बीस रुपये। तो ये बीस रुपये आपको कैश पेमेंट कर देंगे, टू बैंक एंट्री बन जाएगी, वेंडर अकाउंट डेबिट तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये, discount on issue of debenture forty two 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 zero, debenture four lakh twenty two thousand two hundred और बैंक बीस रुपये। इस तरह से आपके पास में इसका सेटलमेंट हो जाएगा। अब इसमें मैंने एक एडिशनल ऑप्शन दिया है जो कि क्वेश्चन में मेंशन नहीं है। मैंने एडिशनल ऑप्शन दिया है जो कि क्वेश्चन में अवेलेबल नहीं है। मैंने ये बताया कि अपन ने इसको फ्रैक्शन का पैसा कैश दे रहे हैं, उसके बदले में वेंडर ये कह सकता है कि आप इसको हायर साइड में राउंड ऑफ कर दो और जितने पैसे कम पड़ते हैं वो मेरे से ले लो। अपन ने यहाँ पे लोअर साइड में राउंड ऑफ किया था और जो बचा हुआ पार्ट था उसका अपन ने कैश दे दिया। अब यहाँ पे कह रहे हैं हायर साइड में राउंड ऑफ करना, वो कह रहे हैं चार हज़ार दो सौ बाईस की बजाय चार हज़ार दो सौ तेईस डिबेंचर दे दो मेरे को, और जो point seven eight debenture extra दे रहे हैं आप मुझे, उसके मेरे से पैसे ले लो आप। इसको देने अपन four triple two point double two, अगर इसको देंगे चार हज़ार दो सौ तेईस डिबेंचर देंगे, इसका मतलब हो गया पॉइंट सेवन एट डिबेंचर इसको एक्स्ट्रा दे रहे हैं, तो एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो उसके उससे पैसे ले लेंगे पॉइंट सेवन एट डिबेंचर के। तो आप जो डिबेंचर इशू करने की एंट्री करेंगे वो करेंगे चार हज़ार दो सौ तेईस डिबेंचर से। वेंडर डेबिट होगा वही तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये से, टू डिबेंचर होगा चार लाख तेईस हज़ार से, चार लाख सॉरी, सॉरी चार लाख बाईस हज़ार तीन सौ से, फोर डबल टू थ्री दे रहे हैं, चार लाख बाईस हज़ार तीन सौ रुपये से डिबेंचर कर देंगे। डिस्काउंट हो जाएगा वही बयालीस हज़ार दो सौ तीस रुपये, दस रुपये का डिस्काउंट हो जाएगा। अब पैसे लेंगे इससे, पैसे कितने लेंगे point seven eight, one minus point two two, one minus one minus point two two, तो ये आएगा zero point seven eight. Zero point seven eight extra दे रहे हैं तो उसका इशू प्राइस के हिसाब से पैसे लेंगे सेवेंटी रुपीज़, वो सेवेंटी रुपीज़ उससे ले लेंगे। यहाँ पे डिस्काउंट ध्यान रहे, डिबेंचर अपन दे रहे हैं चार हज़ार दो सौ तेईस, चार हज़ार दो सौ तेईस इंटू हंड्रेड, और यहाँ पे दे रहे हैं अपन चार हज़ार दो सौ तेईस इंटू टेन, ये ध्यान रखने की बात है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो डिस्काउंट हुआ चार हज़ार दो सौ तेईस रुपये के दस रुपये के हिसाब से हुआ और डिबेंचर जो है चार हज़ार दो सौ तेईस इंटू हंड्रेड के हिसाब से हुआ ये। और वेंडर तो तीन लाख अस्सी हज़ार रुपये से आएगा ही। अब बाकी के पैसे जो है अपने उससे कैश मिल जाएंगे सेवेंटी रुपीज़। इसलिए अगर हायर साइड में राउंड ऑफ करना होता है तो ये ध्यान रखना एंट्री, ये किसी बुक में अवेलेबल नहीं है। तो हायर साइड का ये होगा, अदरवाइज क्वेश्चन साइलेंट रहता है तो लोअर साइड में राउंड ऑफ करते हैं और फ्रैक्शन का पैसा कैश दे देते हैं। इस तरह से आप इस फ्रैक्शन का एडजस्टमेंट ध्यान रखें आप इसको। आशा करता हूँ आपको ये पांचों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें ताकि उनको भी इसका एडवांटेज मिल सके। Thank you.